हेलो फ्रेंट्स गुड़ मॉर्निंग कैसे हो आप सभी एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके यूटूब चैनल जिक्के बाइज होती का सुरेलिया जैसा कि मैंने आपको हर्याना जिक्के वाज करानी स्टार्ट के थे और आज मैं आपके लिए हर्याना जिक्के में हर्य जिक्के मोस्ट इंपोर्टेंट डिस्ट्रिक जिन्द लेकर आई जो आपके आने वाले एक जैम्स के लिए बहुत ही हल्पूल सा भी तोगा चलिए फ्रेंट्स लू करते हैं आज का हमारा टोपे कार्याना जिक्के में डिस्ट्रिक जिन्द जिसके बारे मैं मैं आपको अबरे मैं जिन्द को जैंती नगरी और जिन्द को हर टोप हर यान भी का जाता है और ऍस्ताबन जीन्द की स्ताबन दोस्तों एक पर आगेते दोस्तों दोस्तों परेखे देखे मुआना बाभत कायो दोस्तों मुठिसें प्रमोडुकमंडल हो सब्सक्राइब के वहाओ धाल कायो ये दूस्त खते। दोस्तो आपका ये खंड है जींद नर्वाना स्पीद गड़ेनUR आप खंड देख्या एकली से लग्मार्वाना फिल देखांचर मेजन है लग्मार्ट गड़ेनिड देख्योट कंदोट ककेस्वोट आप करी दोस्तों आपके खऴा हैं अगे देखे जेन को प्राचिन चाल में क्या 가रे से जाना जाता है हूँ और मावार्थ काल में इससदा बनाब देखे जान सेसा요e के बारे में आपको एक बवरह इसदर से से सनय कहरे देंगे आगे देखे स्पीदो स्पीदो का प्राची नाम है सरफदमन और राजा जनमेजय ने अपने पिता परिरिक्सित की याद में सरफदमन यग का निर्मान करवाया था और प्राची नाम है सरफदमन और राजा जनमेजय ने पिता परिक्सित की याद में सरफदमन यका निर्मान करवाया था क्योंकि जनमेजय के पिता परिक्सित को सापो ने डस लिया था जिसके कारण यहां पर सरफदमन के लिए जनमेजय दवारा यह करवा गया था और इसका प्राचिनाम सरफदम था अगे देखेयेह। हंस ट किसे जção को आई झालए हैं इसलिए हंस टह के नाम से जाना जाता हैं हंस डेहर पर दोस्तों यां देवता गने हंस की स्वारी पर आये थी इसले यह स्थान हंस डेहर के नाम से जाना जाता आगे देखे पांडु पिंडारा पांडु पिंडारा पांडु पिंडारा दोस्तों एक माबारत काल रहें परमुक स्थाल और पांडु पिंडारा माबार पांडो ने अपने पित्रों के पिंद्दान के थे और 12 वर्स तक सुमती हमाँ से का निर्वाण किया था। माभारत काल में पांडो ने अपने पिताख अपने पितरों के लिए पिंडदान किया था और 12 वर्ष तक सोमते मावसय का इंतजार किया था इसलिए ये थी दोस्तो पांडो पिंड़ार के बारे में आपको जानकारी आगे देखिए और भी जानकारी देती हूँ आगे हैं दोस्तों आपका डुन्डु ती रड़ दूंडु ती रड़ तित रप्रेत्टि क्ञारी जिससका नाम हमें अभी जान सांकु ति alleen आपको जानकार इसलिए इसलिए इसे वारे अवतारों से बी जाना जाता है। एक बार रामराई तिरत के बारे में यहां पर परसुराम के पिता जमदगनी ने एक यग का आजन किया था ठीक है दोस्तों आगे देखें नर्वाना नर्वाना जिनका एक मैत्वर्ण स्थाल और नर्वाना को मौर्गोत्र की जाटो के दोवारा बसाए गया था इसको नर्वाना के नाम से जाना जाता है ठीक है एक बार नर्वाना को फिर से देखें नर्वाना नर्वाना में नर्वाना को मौर मंदिर के जाटो के दोवारा बसाया गया था और इसको मौर्वाना के नाम से भी जाना जाता है और तमान में इसे नर्वाना के नाम से जाना जात जीन्द के किले का निर्मान सुपी चत्र में राजा गनपत सिंग के दवरा बनाएगा था रानी तलाब याबुतेश्वर महल रगवीर सिंग ने करवा था ये था दोस्त आपके जीन्द डिस्ट्रिक के बारे में मैं तो पुन जानका रही है और ऐसे ही मैं तो पुन डिस्ट आसा है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आगे और प्लीज प्रेंट चाहिए को जादा लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंट्स में सेर कीजिए थैंक्स तो ओल इफ यू है वे नाच टे गुडबाई